कोरोना के डेल्टा वेरियंट को लेकर डेवलेचू की एक रिपोर्ट में दुनिया के सभी देशों को फिर से चुनता में डाल दिया है विश्रुस्वास्त संगठर ने आगाह किया है कि delta variant आने वाले दिनों में सबसे तेजी से फैरने वाला variant बन जाएगा मौजूदा स्थिति की बात करें तो दुनिया के करीब करीब 100 से जादा देशों में delta variant की मामले सामनी आए है WHO के अनुसार ये दुनिया का अब तक का सबसी ज़ादा संक्रामक वेरिंट होगा ऐसे वक्त में दुनिया के कई देशों के सामने संसाधनों की कमी एक बड़ी चुनौती बन रहा है कई देश अभी भी ऐसे हैं जहां जिनोम सिक्वेंसिंग के लिए संसाधन कम है लहाजा डेल्टा वेरिंट की बहचान के लिए और संसाधन की जरौत है कोरोना संक्रमन की दर बढ़ने की बारे में बताते हुए WHO ने आगाह किया है कि आने वाले महीनों में डेल्टा वेरिंट फैलने की मामले में COVID-19 की अन्य वेरिंट्स को पीछे छोड़ देगा विश्व स्वास्ति संगठर ने कहा है कि कोरोना वायरिस की चपेट में आने से बशने के लिए अब तक जो उपाई अपनाये जा रहे थे वो कारगर है मसलन मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग, बार-बार हाथ धोते रहना, खान-पान आदि चुनता जनक की केटगरी में रखे गए डिल्टा वेरियंट से बशने के लिए भी ये उपाई कारगर साबित हो रहे है डबलेचो ने सुझाव दिया है कि डिल्टा वेरियंट से बशने के लिए वैक्सिनेशन को तेज के जाने की जरूत है ठीका करण में उन देशों को तेजी दिखाने के जरूत है जहां कोरूना वेक्सिनेशन सुस्त गती से चल रहा है माना जा रहा है कि डिल्टा वेरियंट उस आबादी को तेजी से अपना शुकार बनाएगा जो अभी तक वेक्सिन से वंचुत रहे हैं बता दें कि कोरूना के नए वेरियंट के मामले उन देशों में सबसे ज़ादा रिकॉर्ड किये गए हैं जहां कोरूना से जुड़े नियमों में सबसे ज़ादा धील दी गई और लोगों ने नियमों की अंदेखे की बहरहाल आप इस समय नियमों का पालन करें बाकी देश और दुनिया की अन्यवड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 भालत वर्ष झालत वर्ष